तो रंगो की तयोहार होली को महज दो दिन बचे हैं, लेकिन इस बार बढ़ते कोरोना संक्रमर ने होली के बाजार के रंग में भी भंग डालने का काम किया है हर बार बाजार में एक हफ़दे पहले से ही खरिधारी की चहल पहल चुरू हो जाती थी मगर इस बार कोरोना की खत्रे से व्यापारी तह में हुए हैं बाजार का जैजा लिया संबादता उमेश मौरी ने लेकिन इनकी उम्मीदें इस बार कुरोना ने फिर तोड़ दी है लाखों रुपए खर्च करने के बाद गर्ज लेकर इन दुकानों को सजा दिया गया है लेकिन जो यहां पर खरिदार आने चाहिए थे वो नहीं आ रहे हैं कुछ वैपारी भी हमार साथ हैं उनसे बात करते हैं आखिर किस तरीके से आप देखते हैं इस बार अपने वैपार को इस बार वैपार के हालत तो बहुत सोची नहीं है और बहुत चिंता जनक है हम लोगों ने पैसा तो फशा दिया है लेकिन उम्मीद नहीं है बहुत नाउमीदी के कगाड़ पर हम लोग खड़े हैं अभी कुछ कहां नहीं जा सकता कि क्या होगा क्या नहीं होगा और आप खुद ही देख रहे हैं वैपाड में सन्नाटा चाया हुआ है इस बार कैसे आप कि अधसे मार्केड देखते हैं इस बार कोई धंदस समझी भी नहीं आ रहाए है वाल नहीं मैं आप पर होुदा chem कारें सोच रहे हैं एसे में क्या होगा है यो समझ में नहीं आ रहा है कैसे रोजी-रोड़ी चले गर परिवाडर गरीब आदमी कैसे चलेगा समझ नहीं आद T लूपरा है से चुरू हो गया है तेजी से फैल रहा है आप लोग मास्क और सेनिटाइजर को प्योग करें और घर में रहकर सुरक्षित हो ली खेले कैमरामेन प्रकासराव के साथ उमेश मौर्ण